इस वीडियो के माध्यम से हम deendayalupadhyay gorakhpur University में इस साल से लागू cbcs सिस्टम में b.com फर्स्ट ईयर के फ़र्स्ट semester का syllabus को समझेंगे। सबसे पहला पेपर है आपका बिजनेस एनवायरनमेंट यानी कि व्यावसायिक पर्यावरण, जिसका कोड है C O M one zero one. इस syllabus को दो यूनिट में डिवाइड किया गया है, फर्स्ट यूनिट और सेकंड यूनिट। फर्स्ट यूनिट में बिजनेस एनवायरनमेंट होता क्या है, यानी कि व्यावसायिक पर्यावरण क्या है, उसका क्षेत्र क्या है, उसकी अवधारणाएँ क्या हैं, किस तरीके से इन्वायरमेंट एक बिजनेस को प्रभावित करता है, और साथ ही साथ इंडियन इकोनॉमी के बारे में समझना है। मैक्रो इन्वायरमेंट क्या होता है, माइक्रो इन्वायरमेंट क्या होता है, कौन से घटक हैं जो इकोनॉमिक को हमारे अफेक्ट करते हैं, इन सारी चीज़ों को पढ़ना है। और उसके बाद जो यूनिट टू है आपका, उसमें इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है। उसके बाद पेपर नंबर टू है आपका business organisation. Business organisation C O M one zero two इसका कोड है। इसमें आप बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होता क्या है, यहाँ पर आप commerce के सबसे बेसिक टर्म्स को जानेंगे, जैसे इंडस्ट्री क्या है, commerce क्या होता है, व्यवसाय क्या है और प्रोफेशन क्या होता है। हर एक फीचर को आप जानेंगे, आप व्यवसाय को किस तरीके से स्थापित करते हैं, उसका प्रोसेस यूनिट वन और यूनिट टू में। अब बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन फर्स्ट पार्ट जो अभी मैंने आपको बताया दो यूनिट में है, C O M one zero two जिसका कोड है। अब बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का सेकंड पार्ट है जिसका आपका अलग पेपर होगा। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन फर्स्ट पेपर इसका अलग पेपर है और सेकंड का अलग पेपर होगा, जिसमें प्लांट लोकेशन और बिजनेस कॉम्बिनेशंस हैं। प्लांट लोकेशन मतलब किस तरीके से व्यवसाय में संयंत्रों को का प्रयोग किया जाता है, उनको कहाँ पे रखा जाए तो वो ज़्यादा इफेक्टिव तरीके से प्रयोग किए जा सकते हैं, ये है। और दूसरा यूनिट है बिजनेस कॉम्बिनेशंस, यानी कि बिजनेस में दो बिजनेस को किस तरीके से जोड़ा जाता है, मर्जर हो गया, एक्विजिशन हो गया, और साथ ही साथ रैशनलाइजेशन और नेशनलाइजेशन क्या होता है, ये कॉन्सेप्ट भी आप पढ़ेंगे। तो यहाँ पर ध्यान देने वाला है कि बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एक किताब है लेकिन उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है और उन दोनों का पेपर होगा। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन C O M one zero two नाम से एक पेपर होगा और business organisation second C O M one zero three नाम से अलग पेपर होगा। <clears throat> देन है आपका डॉक्यूमेंटेशन इन बिजनेस, यानी कि व्यवसाय में प्रपत्र या फिर लेखन कैसे करते हैं हम लोग, बिजनेस लेटर्स कैसे लिखते हैं।
सबसे पहले इसमें बिजनेस करस्पॉन्डेंस है और दूसरा है डॉक्यूमेंटेशन। करस्पॉन्डेंस मीन्स होता है प्रपत्र, यानी कि आप एप्लीकेशन कैसे लिखते हैं, लेटर कैसे लिखते हैं, रेज्यूमे कैसे बनाना है। एक व्यवसाय में आप जब अप्लाई करने जाते हैं किसी भी जॉब के लिए तो आप रेज्यूमे कैसे बनाएंगे, ऑफ ऑफिस मेमो क्या होता है, उसके साथ एजेंडा क्या होता है, मिनट क्या होता है, इन सबसे रिलेटेड बिजनेस करस्पॉन्डेंस में पढ़ना है आपको। और दूसरा यूनिट है आपका डॉक्यूमेंटेशन। डॉक्यूमेंटेशन में आपको डॉक्यूमेंट जैसे रिपोर्ट राइटिंग हो गया, सेल्स ऑर्डर हो गया, एपीए मॉडल हो गया और एमएलए स्टाइल भी होता है, इसमें नहीं दिया हुआ है, बस आपको एक ही पढ़ना है एपीए स्टाइल। उसके बाद आपका वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर के बारे में, document and folder naming and classification, ये सारे आपके डॉक्यूमेंटेशन के पार्ट हैं जिसको आपको पढ़ना है। इसका एक पेपर है सिंगल, बिजनेस एनवायरनमेंट का भी एक ही पेपर था, बस बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का दो पार्ट आया है और सेम आपके बिजनेस स्टैटिस्टिक्स के साथ है, यानी कि व्यावसायिक सांख्यिकी का भी दो पार्ट है, जिसमें व्यावसायिक सांख्यिकी first part C O M one zero five और व्यावसायिक सांख्यिकी second part C O M one zero six, एक पेपर 105 का और एक पेपर 106 का। इसमें दो यूनिट है जिसमें आप सांख्यिकी के बारे में जानेंगे और दूसरा केंद्रीय प्रवृत्ति की जो माप है, यानी कि मीन मोड मीडियन डिस्पर्सन, इन सब के बारे में आप पढ़ेंगे, स्क्यूनेस क्या होता है, ये सारी चीज़ें हैं। और दूसरे यूनिट में है आपका कोरिलेशन, सहसंबंध और इंडेक्स नंबर, इन दोनों का यहाँ पर भी वही है जैसे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में इन दो यूनिट का अलग पेपर होगा और 106 का अलग पेपर होगा, यहाँ पर दो पेपर ये हो गया। फिर आपका elements of banking and insurance, elements of banking and insurance दो पार्ट में डिवाइडेड है, बैंकिंग और इंश्योरेंस। इसका अलग पेपर नहीं है, बस ये सिंगल पेपर है, बस आपका यूनिट जैसे डिवाइडेड होते हैं वैसे ही है। पहला पार्ट है बैंक के बारे में आपको पढ़ना है और दूसरा इंश्योरेंस कंपनी क्या होती है, इंश्योरेंस कितने प्रकार के होते हैं और इंश्योरेंस के कौन-कौन से प्रिंसिपल्स हैं वो पढ़ना है। और इंश्योरेंस को रेगुलेट करने वाली जो बॉडी है 1999 एक्ट जिसका है उसके बारे में पढ़ना है, उसका कॉम्पोजिशन कैसा है, यानी कि वो कैसे, कौन से ढांचे को किस तरीके से उसका ढांचा तैयार किया गया है और आईआरडीए का महत्व क्या है, इसके बारे में पढ़ना है। 107 इसका कोड है। फिर आता है 108 बिजनेस कम्युनिकेशन का, बिजनेस कम्युनिकेशन फर्स्ट पार्ट और बिजनेस कम्युनिकेशन सेकंड पार्ट।
ये भी दो पार्ट में डिवाइडेड है, यानी कि इसका भी आपका दो पेपर होगा। बिजनेस कम्युनिकेशन पहला पेपर जिसमें आपका दो यूनिट है कि कम्युनिकेशन होता क्या है, कम्युनिकेशन के प्रकार कौन-कौन से हैं। दूसरा यूनिट आपका है non verbal aspect of communication, यानी कि कम्युनिकेशन में जो बिना शब्दों के माध्यम से हम संप्रेषण करते हैं वो कौन-कौन से हैं, किस तरह कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो हमारे सुनने की क्षमता को प्रभावित करते हैं, इफ़ेक्टिव लिसनिंग हमारी होती क्या है, सेकेंड यूनिट में आप पढ़ेंगे। ये आपका 108 कोड है। फिर आता है आपका 109 जो बिजनेस कम्युनिकेशन का ही पार्ट है, लेकिन इसका अलग पेपर होगा, जिसमें आपका सबसे पहले आता है बिजनेस लैंग्वेज एंड प्रेजेंटेशन, जिसमें कुछ स्पेलिंग्स ऐसी होती हैं <clears throat> जिसका प्रोनाउंसिएशन सेम होता है बट उनकी मीनिंग अलग-अलग होती हैं। बिजनेस लैंग्वेज क्या होता है, कुछ वोकैब्स ऐसे हैं जो हम लोग जनरली कंफ्यूज हो जाते हैं उनके बारे में पढ़ना, कॉमन इंग्लिश में एरर हम लोग कौन-कौन सा करते हैं, प्रेजेंटेशन क्या होता है, ओरल प्रेजेंटेशन किस तरीके से दिया जाता है, कैसे हम लोग पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाते हैं। उसके साथ राइटिंग स्किल्स भी हैं। हम लोग सेकंड यूनिट इसका है रिपोर्ट राइटिंग लिखना, यानी कि रिपोर्ट किस तरीके से बनाते हैं और रिपोर्ट हमारा आ, कितने प्रकार का होता है। इसमें भी ए पी ए मॉडल है जिसमें आप डॉक्यूमेंटेशन को तैयार करते हैं। ये रहा आपका b.com फर्स्ट ईयर का सारा syllabus, जिसमें आपको टोटल नौ पेपर देना है, सिर्फ सब्जेक्ट का, बिजनेस एनवायरनमेंट का एक, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का दो, यानी कि यूनिट वन का एक, यूनिट टू का पहला पार्ट, उसके बाद यूनिट वन और यूनिट टू सेकंड पार्ट का अलग पेपर। फिर नेक्स्ट है आपका डॉक्यूमेंटेशन का इसका एक पार्ट। बिजनेस स्टैटिस्टिक्स में भी आपको दो एग्ज़ाम देना है, फर्स्ट पार्ट के लिए अलग एग्ज़ाम, सेकंड पार्ट के लिए अलग एग्ज़ाम। बैंकिंग एंड इंश्योरेंस का एक एग्ज़ाम होगा और फिर आपका कम्युनिकेशन का भी दो एग्ज़ाम होगा। ये आपके syllabus के अकॉर्डिंग आपको पढ़ना है। और आपका जो एग्ज़ामिनेशंस होंगे वो टोटल हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम है, जिसमें चालीस मार्क्स आपके कॉलेज वाले अलॉट करेंगे, यानी कि इंटरनल एग्जामिनेशन होगा, और सिक्सटी मार्क्स यानी कि साठ नंबर जो है वो एक्सटर्नल है, यानी कि आपका विश्वविद्यालय आपको पेपर बना करके देगा जो कि mcq बेस्ड होगा, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे जिसमें आपको O M R sheet fill करना है और आपको आंसर्स देने हैं। इससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।